Himachal Pradesh state electricity board employees union के पदाधिकारियों की बैठक Shimla में प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप खरवाड़ा की अध्यक्षता में संपन्न हुई। यूनियन ने बिजली बोर्ड में लगभग 1200 आउटसोर्स कर्मचारियों को निकालने के फैसले का पुरजोर विरोध किया है और इसे कर्मचारियों का सीधा सीधा शोषण करार दिया है। Himachal Pradesh state electricity board employees union के महासचिव हीरालाल वर्मा ने मांग की है कि वर्तमान में अपनी सेवाएँ दे रहे सभी आउटसोर्स कर्मचारियों की सेवाएँ निरंतर जारी रखी जाएँ और इसको लेकर नीति बनाई जाए। इसके अलावा भविष्य में आउटसोर्स नियुक्तियाँ बंद की जाएँ।
यूनियन का तीस मार्च से हेडक्वार्टर Shimla में जो बिजली बोर्ड का हेडक्वार्टर है, यहाँ धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। और ये तीस मार्च ही नहीं, लेकिन पूरे अप्रैल महीने तक आगे धरना जारी रहेगा। इसमें जो मुख्य मुद्दा हमारा वो जो यूनियन का डिमांड चार्टर है, जो लगभग डेढ़ दो साल पहले सबमिट किया, उस पर मैनेजमेंट से कोई रेगुलर मीटिंग नहीं हो पाई है। इस करके बहुत सारी डिमांडें, जो तिरासी डिमांडों का डिमांड चार्टर है, वो पेंडिंग पड़ा है। बड़ा इशू तो है जो उसमें जो मेजर डिमांडें हैं, एक तो जो जो जितने जितने कर भी जो नए जूनियर टीममेट है, जूनियर हेल्पर है, जियो I T है, जियो अकाउंट्स है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, जो बिजली बोर्ड में नई भर्तियाँ हुई है, उनके जो पदोन्नति से संबंधित जितने कर आर एन पी रूल्स हैं, वो सर्विस कमेटी की मीटिंग डेढ़ साल से ना होने के कारण पेंडिंग पड़े हैं। और कुछ लोग तो तीन साल का क्राइटेरिया पूरा कर चुके हैं जो अगली प्रमोशन के लिए ड्यू है, लेकिन सर्विस कमेटी की मीटिंग ना होने से जो पदोन्नति अधि जो नियम है वो नहीं बन पाए। तो मुख्य रोष तो उससे कर्मचारियों में है कि जो सर्विस कमेटी है वो डेढ़ साल से नहीं हो पाई, उससे सर्विस रिलेटेड इश्यूज लटके पड़े हैं। दूसरा जो मेजर इशू है जिसको लेकर के हम लड़ाई लड़ रहे हैं वो डिमांड चार्टर है, उस पर डिमांडों पर चर्चा हो। और तीसरा जो बड़ा इशू जो अभी मैनेजमेंट ने पिछले कुछ दिनों पहले एक डिसीजन लिया है, बिजली बोर्ड में जो आउटसोर्स पे लोग काम कर रहे हैं उनको बाहर निकालने का एक फरमान जारी किया गया है, जिसमें हमारे मेंटेनेंस गैंग में जो फील्ड में काम कर रहे हैं उनको उनकी जगह जो नए टीममेट या हेल्पर आए हैं उनको बाहर का रास्ता दिखाया गया है। उस पर यूनियन की बड़ी क्लियर समझ है कि जो आउटसोर्स प्रथा स्टेट में क्या बिजली बोर्ड में और स्टेट में दोनों जगह बंद होनी चाहिए, लेकिन जिन लोगों जिन बच्चों का आपने दस दस साल से नौ नौ सालों से या छः सालों तक उनका जो सर्विस उनकी सेवा श्रम का आपने दोहन किया है, तो उनके लिए कोई आप नीति बनाओ और उनको इस तरह से आप हायर एंड फायर करके रिट्रेंच नहीं कर सकते हैं जैसा फरमान जारी किया गया। उसका हम विरोध कर रहे हैं। उस पर यूनियन की साफ डिमांड है कि जितना कर भी आउटसोर्स बिजली बोर्ड में लगा है, आगे को आउटसोर्स प्रथा बंद की जाए, भर्तियां बंद की जाए और जो कर्मचारी आउटसोर्स पर लगे हैं उनके लिए एक स्थायी नीति बनाई जाए, उनको बिजली बोर्ड के रोल में जाए, रोल में लाया जाए। हम कहना चाहेंगे जो मेंटेनेंस गैंग जो जिनके बाहर निकालने का फरमान जारी किया गया है, उसमें बहुत सारे छः लोग हमारे लाइन पे काम काम करते करते हादसा का हादसे का शिकार हुए हैं और उनके परिवारों को ना तो कोई कंपनसेशन मिला है और आज उनके परिवार आज भी वो पूरे जो उनका जो नुकसान है उसको अपने ऊपर लिए हुए हैं। और साथ में कुछ लोग नॉन फेटल एक्सीडेंट हुए हैं जिनके बाजू जिनका बाजू कईयों का कटा है, कईयों का फ्लैश से कुछ डिसेबिलिटी और भी हुई है।
तो आज अगर आप उनको रिट्रेंच कर देते हैं तो वो उनकी अपंगता के कारण वो फैमिली का गुजारा कैसे करेंगे, तो वो भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है जो हम कह सकते हैं कि जो सोशल वेलफेयर स्टेट है उस कॉन्सेप्ट के अगेंस्ट है। Being a welfare state government को देखना चाहिए और हालांकि कॉर्पोरेट घराने की तरह कि भी वो बेरोजगारी का फ़ायदा लेकर उसका शोषण नहीं होना चाहिए। उनको जो नए आउटसोर्स कर्मचारी जो बिजली बोर्ड में लगे हैं उनके लिए एक स्थायी नीति हो।
Bureau report, city channel, Shimla.